दोस्तों बात करें तो लावा ने अपना पहला 5G फोन यहाँ पे लॉंच कर दिया और उसका नाम में लावा अगनी 5G और पहली बार ऐसा हुआ कि इंडियन ब्रैंड की तरफ से आपको पहली बार एक 5G फोन यहाँ पे देखने को मिल रहा है जो कि देखते आके चलके किस तर का यहाँ पे देखने को मिल रहा है उसमें क्या फीचर है क्या स्पेसिफिकेशन और रियल वर्ल्ड में फोन कैसा है तो वीडियो कर आप लोगों पसंद है तो लाइक कर देने चैनल को सबस्क्राइब कर देना सबसे पहली बात एक बात बता देने वालो फोन जो है वो पहल 810 चिपसेट जो कि अभी बिल्कुली लेटेस चिपसेट के अंदर आता है और इसका पावर्ड आपको इडवाइस देखने होता है और जिन लोग को अगर डाउट है कि इस फोन की कीमत किती है तो ऑफिशली जो फोन की कीमत रखी गई वो रखे गई यह 19999 लेकिन जो लोग इसको प्री बुक करेंगे और इनिशली इसको और करेंगे तो हाँ पर जो स्पेशल सेल प्रैस रखा गया वो रखा गया 17999 लगभग 18,000 रुपर तो यह 18,000 यह 20,000 की रेंज के साब से क्या सब होना है देखो सबसे पहले जब भी हम 5G के बारे बात कर तो दिमाग में सबसे पहले चीज आती है यह आधिर 5G है तो 5G बैंड्स किते होंगे तो इसके इसके अंदर आपको तीन नयाउन 5G नेट्वर्क के जो बैंड्स होते वो देखने को मिल रहे हैं और फाइब जी के स्प्क्रम को अगर हम देखें तो जो मिड्ड बैंड का जो सेइक्मेंट होता है वो यहां पर इसे cover कर रहा है, low band नहीं सिर्फ mid band cover हो रहा है और non standalone वालों को मिला आज़े, तो ऐसे हम total 5 5G band कह सकते हैं तो इस step के आपको 5G देखने को मिलेगा, लेकिन जब 5G इंडिया में आएगा तब हम इसके real coverage को बता पाएंगे, लेकिन यह big band spectrum जो रहता है उसे यहां पर cover कर रहा है जो कि आप local लिए जानना जरूर था, इसके साथ ही chipset के बारे में बात करें Dimensity 810 एक काफी अच्छा chipset है, यह 6NM की technology पे-based chipset है और इसको already मैंने यहां पर use किया, realme 8S में तो उसकी performance का एक idea बता सकता हूँ एक काफी अच्छा processor है, 20,000 के नीचे के phones के लिए एक अच्छी चीज़ है लेकिन अगर मैं इसकी कीमत compare कर तो realme 8S आता है, 70 Interpol 9 का और यह special introductory price में 70 Interpol 9 का रहा है, तो फिर क्या है बात यह कि यहां पर इसका उन्होंने कोई भी 6GB RAM option ने निकाला, यहां पर लावा वालों ने किया किया, सिर्फ एक ही version निकाला है RAM storage का, जो की है 8128, 8GB RAM, 128GB storage के था, UFS-based storage देखने को मलती है, और LPDR 4X RAM देखने को मलती है इसके साथ ही बात करें, तो 20,000 के price पॉन का आपको लगए इसी टाइप की specification, Realme 8S में भी मिली है, और nearest अगर मैं कोई दूसरा phone देखूं तो यहां पर Moto Edge 20 Fusion आता है, उसके अंदर भी Dimensity 800U देखने को मिलता है, तो वो साड़े 12,000 का है, तो देखा जाए तो जैसे दूसरी companies क जो phone price रहते है, ठीक ठीक आपको वैसे ही कीमत देखने को मिल रही है, लेकिन हाँ, 61.8 अगर हिलो एक और version निकाल देते हैं, तो वो इक अच्छी चीज होती, इसके साथ ही बात करें, डिस्प्ले के तो यहां पे 6.7 इंच का Full HD Plus IPS LCD डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगा, जिसके उपर जो Corning Gorilla Glass 3 की जो protection होती है, वो यहां पे आपको देखने को मिलेगी, इसके साथ ही बोला गया, कि जो डिस्प्ले है, वो इस particular price segment में सबसे बड़ा डिस्प्ले दे रहे है, तो जो लोगों को बड़ा डिस्प्ले में मीडिया कंसम्शन करना है, उनकी लिए जा तो यहां पर आपको 5000 mAh की बैट फ्री देखने को मिल रही है, और 30W की जो charging होती है, वो यहां पर देखने को मिलेगी, और box में जो charger है, वो भी आने वाला है, इसके साथ ही बात की जाए, तो यहां पर cameras में भी थोड़ा बहुत नो ने काम दिया, जैसके बात करें, 20R की रेंज में काफी सारे है, ऐसे phone से कि हमने 5G वाले, जहां पर ultra wide angle lens missing हो जाता है, बहुत सारे ने, dimensity 700 के साथ काफी सारे आते, किसी में भी ultra wide angle lens ने आता, यहां पर ultra wide angle lens डाला है, जो कि है 5 megapixel का, अगर 8 megapixel का लालते तो बेटर होता, लेकिन जनरली चीज़ हमें देखने को न camera देखने का मिलता है, और बात करें video recording की, तो यह full HD 1080p में video record करता है, यहां पर और वहीं बात करें, इसके अंदर आपको ultra HD mode मिलता है, फोटोग्राफी के अंदर, जहां पर आप 108 megapixel में फोटोग्राफ ले सकते हैं, वैल, यह कोई नई चीज़ नहीं से पहली भी हम देख च तो यह कुछ चीज़े camera setup यहां देखने को मिल रहा है, पीछे की दरब, अब देखते कि इसके exactly performance वगरा कैसी रहती है, इसके साथी build पीछे की आपको polycarbonate aka plastic की देखने को मिलेगी, लेकिन यहां पर made finish रखी गई और सिर्फ एक fiercely blue color आपको देखने को मिलेगा, एकी color version और ए एक अची चीज़ जो यहां पर नो ने करी है, वो है stock android 11 को यूज करना, out of the box android 11 के साथ आता है, stock android आपको देखने को मिलता है, lava ने आपके confirm कर दिया है, और देखके अच्छा लगता है कि सारी चीज़े हैं और bloatware वाली चीज़े हैं आपको देखने को नहीं मिलेगी, तो क particular cases में जो lava का अगनी 5G phone होता है, यह अपनी काफी कच्छी जगे बना लेता है, इसके साथ ही बात करें, refresh rate जो था display का वो exactly 90 Hz आपको देखने को मिल रहा है, इसके साथ ही dual band Wi-Fi देखने को मिल रहा है, audio jack देखने को मिल रहा है, 3.5 mm को Bluetooth 5.1 को यह support करता है, और यहां पर देखने से, वो है 9.1 mm और 204 grams weight है, तो overall बात करें, exactly phone कैसा है, दो को phone बिलकुल वैसे ही जैसे दूसरी कोई company निकालती है, उसमें कोई doubt नहीं है, बस एक advantage है कि पहली बात तो एक Indian brand की तरफ से आ रहा है, और दूसरी चीज़ चीज़ इसके सबसे बड़े हतियार है, बाकि पूरा जो phone है, यह इस particular price range है, similar chip set के सब 810, Dimensity 700 या 800 के सब कोई दूसरे phone आते, बिलकुल आपको यहाँ पर वैसा ही देखने को मिल रहा है, बस एक चीज़ रोने करी कि 8128 वाला model नकाला, अगर 6128 नकालके 2000 रुपे कब कीमत रखते, तो वो चीज़ यहाँ पर curves affordable हो जाती अब आप में से कब से लों का सवाल रहेगा कि AMOLED डिस्पले होना चाहिए था, 8 Megapixel का Ultra Wide Angle Lens होना चाहिए था, यह होना चाहिए था, वो होना चाहिए था, देखो बात यह कि यहाँ पर लावा पूरी कोशिश कर रहा था 5G के अंदर घुसने की, और अभी 5G phone बनाना जैस कि मैंनों को बता है, थोड़ा सा महेंगा पड़ता है, especially 2021 में, कोई ना कोई compromise आपको यहाँ पर करना पड़ता है, कहीं वो display के अंदर होता है, कहीं वो ultra wide angle lens निकाल के होता है, कहीं वो charging के अंदर होता है, लेकिन यहाँ पर वस लावा नहीं किया कि compromises को कम से कम करने कोशिश कम कर देते, तो हाँ, इस टाइप की चीज़े ना करते ही, नोंने एक balance phone से बनानी कोशिश करिए, और कोई भी अगर market में 5G phone देख रहा था, तो उसके लिए काफी अच्छा है, especially introductory price जो नोंने हाँ पर बता है, उस particular cases में, और देखा जाए तो अभी से अगर आप करेंगे, तो आपको 17 नवंबर तक का time मिलेगा, तब जाके चीज़ होगी, और उसके बाद ही जो phone वो deliver होगा, और लगभग 500 रुपे देखे इसके pre booking बगर है, तो ये कुछ चीज़ है, लेकिन बोलना चाओंगा की, ऐसा देखा है तो हमें लग रहा था ने, कि लावा बिलकुल extraordinary बस वही उन्होंने कर रहा है, बस Indian brand का tag लग गया है, और यहाँ पे जो उनका stock Android का जो साधन होता है, वो चीज़ यहाँ पे लग गई है, और introductory price थोड़ा सा अच्छा लग रहा है, तो देखके लगा कि कम से कम neck to neck नहोंने compete करनी की कोशिच करी, जो कि काफी अची चीज़ ह उम्मीद है कि अगर हम Lava वगरा को थोड़ा support करें, तो आगे चलके थोड़े और competitive products यहाँ पे निकाल सकते हैं, लेकिन फिर भी आपको एक designed in India phone यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, तो वो कुछ अच्छी चीज़ है, लेकिन पहले भी तो ऐसे चीज़ होती थी थी न हो रहा है, यह उपर की तरफ उठ रहे हो धीरे धीरे 5G वाले जमाने में जा रही है, तो दिखते हैं, आने वाले टाइम में क्या चीज़े रहते हैं, कैसा future रहता है, और यह कुछ कहानी रहती हैं यहाँ पे लावा की, आप लोग को लगता है कि लावा सच में हाँ पे टक क्या है, पूल्हा थाम।